साल 2023 में हम इंटरनेशनल ईयर ऑफ millets मना रहे हैं, लेकिन अब भी ऐसा बहुत कुछ है मिलेट्स के बारे में जो हमारे किसान भाई बहनों को जानना ज़रूरी है। पहली बात, मिलेट्स उगाएं कैसे? दूसरी बात, अगर मिलेट्स उगाएं तो उससे कमाएं कैसे? इन दोनों ही बातों पर खास और पुख्ता जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मिलेट एक्सपर्ट शर्मिला ओसवाल जी। आपका बहुत स्वागत है एक बार फिर किसान तक में।
नमस्कार। नमस्कार हिमानी जी, नमस्कार।
तो आप हमारे किसानों को बताइए, दो अहम सवाल हैं। किसान अक्सर ये सोचता है कि मैं इसमें इतनी लागत लगाऊंगा तो मुझे कितना मुनाफा होगा। तो मिलेट्स के लिए अगर हम प्रोत्साहित कर रहे हैं कि आप मिलेट्स उगाइए, मोटा अनाज उगाइए, जो कि बहुत नई चीज़ नहीं है हमारे यहाँ कृषि क्षेत्र में, तो उसे उगाकर वो क्या करना होगा, उगाना कैसे होगा, क्या तरीका है और फिर उससे अच्छी कमाई कैसे करें।
बेसिकली फार्मर्स के लिए, किसानों के लिए मोटा अनाज उगाना बहुत आसान है, क्योंकि दूसरी फसलें जो लेनी होती है, जैसे सीजनल क्रॉप्स होते हैं, जैसे महाराष्ट्र में हमारे यहाँ कहते हैं खरीफ और रबी, सीजनल क्रॉप्स। तो मिलेट ऐसा है जिसके लिए कोई भी लिमिटेशंस नहीं है, ना मिट्टी के कोई इश्यूज़ है, ना पानी के कोई इश्यूज़ है। बारिश आया नहीं आया, अब सूखे की वजह से बहुत सारी फसलों का नुकसान होता है या बहुत बारिश हो गई तो नुकसान हो जाता है। तो किसान के लिए एक सबसे अच्छी बात है कि इनके कोई मतलब ये जो अनाज है, मोटा अनाज, इनके कोई नखरे ही नहीं है, कुछ भी इनको चाहिए नहीं है, ये बस उग जाता है। आप बस प्यार से इसे उगाइए, उग जाएगा। अच्छा, इसकी लागत जो है कि आप जैसे अपने खेतों में आ, मोटे अनाज के लिए अगर आप प्लान करते हैं, ज्वार बाजरा रागी तो एक बहुत कॉमन है, पर मैं तो ये कहूँगी कि इसके अलावा क्योंकि इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट जिसे हम आ, अभी सेलिब्रेट कर रहे हैं 2023 में, और भारत उसमें बहुत अग्रगण्य भूमिका निभा रहा है, तो किसानों को तो इसमें बिल्कुल साझेदारी लेनी होगी, उसमें बिल्कुल भागीदारी लेनी होगी। तो किसान अगर ये सोचता है कि ये आ, मोटे अनाज अगर वो उगाना चाहता है तो उसमें जैसे सामा है, कंगनी है, आ, चेना है, तो ये वाले वरई है, आ, जिसे बार्नियार्ड मिलेट कहते हैं, इंग्लिश में foxtail millet, brown top, kodo, proso, ये फाइव पॉजिटिव मिलेट्स है। आप अगर देखेंगे डॉक्टर्स के जो रिसर्च रिपोर्ट्स है, यह पांच मिलेट्स अगर आपके खाने में रहेंगे तो आप पूरी तरह अपने डायबिटीज़ को रिवर्सल कर सकते हो। तो किसानों के लिए सबसे ज़्यादा अगर ये अनाज वो उगाते हैं तो उनके लिए मार्केट भी उतनी बड़ी है। आप देखेंगे इंडिया 130 करोड़ की जनता जो है बहुत बड़ी मार्केट है और उन्हें बिजनेस भी बहुत अच्छा मिलेगा।
तो बिजनेस अच्छा मिलेगा, लेकिन दूसरी चीज़, दूसरे पड़ाव तक अगर आप नहीं पहुंच पाए हैं तो उसके लिए खुद शर्मिला जी काम कर रही हैं कि जो मिलेट्स के प्रोडक्ट्स हैं वो कैसे बनाए जाते हैं। मिलेट्स आपने उगा लिया, लेकिन उसकी प्रोसेसिंग के बाद जो बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं उन्हें आप मार्केट में बेच के शायद ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। तो वो पूरा प्रोसेस क्या है और जो हमारे किसान भाई बहन हैं वो उस प्रोसेस का हिस्सा कैसे बन सकते हैं?
इनफैक्ट मैं कहूँगी कि सारे फार्मर्स, किसान भाइयों के लिए आप जिस जो महिला फार्मर्स हैं, महिलाएं हैं, तो ये जो वैल्यू एडिशन प्रोजेक्ट्स है कि चलो किसान आप अगर उगा रहे हो, मोटा अनाज उगा रहे हो, तो जो विमेन है, जो आपके घर की महिलाएं हैं, उसे वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बना सकती है। और उसके लिए भारत सरकार की ministry of agriculture, food processing, APEDA, इनकी बहुत सारी मदद है। I I M R, Indian Institute of Millet Research, Nutri Hub, जो कि एक ऐसा हब चलाता है, इंक्यूबेशन। आप अगर फार्मर है, आप अगर कुछ बिजनेस करना चाहती है, अपने प्रोडक्ट को डेवलप करना चाहते हैं, कुछ नया बनाना चाहते हैं, टेक्नोलॉजी चाहती है कि जवार से मैं पॉपकॉर्न कैसे बनाऊं, मैं नूडल्स कैसे बनाऊं, मैं पास्ता कैसे बनाऊं, ये सारी टेक्नोलॉजीज अवेलेबल है। आपको हैंड होल्डिंग किया जाता है। और मुझे बताते हुए बहुत खुशी है कि मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, भारत सरकार, central government of India, I C A R, I I M R, ये सारी गवर्नमेंट की एजेंसीज जो है वो आपके साथ हाथ से हाथ मिला के, कंधे से कंधा मिला के आपको ट्रेनिंग देती है। तो इसलिए आपको ये डरने की बात ही नहीं है कि मुझे पता नहीं है, मुझे नॉलेज नहीं है। अब वो ज़माने गए कि आप पढ़े लिखे हैं तो ही आपको आता है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप किसान हैं, किसान की पत्नी है, बेटी है, बेटा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप अगर खाली अपना एक इंटरेस्ट बताए, जज्बा बताए कि आप इस फील्ड में कुछ करना चाहते हैं, आप बस खुल के सामने आइए, आपको सारी मदद मिल जाएगी।
तो शर्मिला जी, एक और बेसिक सवाल, जब हम इतने सारे संदेश अपने किसान भाई बहनों को दे रहे हैं तो वो पहला कदम उसे किस तरफ बढ़ाना है? क्या कोई किसान सूचना केंद्र होता है या ऑनलाइन कुछ सर्च करना है, तो वो कनेक्शन कैसे होगा जो अक्सर हमारे किसान भाई बहनों को पता नहीं होता, तो वो पहला कदम क्या है?
इसीलिए मैंने कहा कि ministry of agriculture, welfare of farmers जो है बहुत अच्छा काम कर रही है। आई सी ए आर जो है, जिसे कहते हैं कृषि अन्न संस्थान, तो ये हैदराबाद में है, दिल्ली में है, तो आई I am R है, न्यूट्री हब है, यह सारी जो गवर्नमेंट की संस्था है इनके पास आ जाए, वहाँ पे सारे हेल्प डेस्क लगे हुए, सारा सूचना इससे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है कि आप कुछ नया करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, मिलेट का बिजनेस करना चाहते हैं, कुछ वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स बनाना चाहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं, प्रोसेसिंग करना चाहते हैं, पैकेजिंग करना चाहते हैं, टेक्नोलॉजी चाहिए आपको, हर चीज़ अवेलेबल है, मशीनरीज अवेलेबल है। आपको सिर्फ आइडिया कि मुझे ये करना है, कॉन्सेप्ट, सारी चीज़ें गवर्नमेंट, भारत सरकार आपके लिए देने के लिए तैयार है।
तो अगर हमारे किसान भाई बहन जो इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप मिलेट मिशन से जुड़ना चाहते हैं, इसका हिस्सा बनना चाहते हैं, मिलेट्स उगाना चाहते हैं, उनके प्रोडक्ट्स बनाकर बेचना चाहते हैं, तो आपके जो भी सवाल हैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें लिख दीजिए। हम शर्मिला जी से कनेक्ट करेंगे और उनकी ही तरह के और एक्सपर्ट से कनेक्ट करके आपकी ज़रूर मदद करने की कोशिश करेंगे। आप जुड़े रहिए किसान तक के साथ।